भारत के ऊपर लगातार कर्जा बढ़ रहा है, जिसमें इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी I IMF ने कंसर्न रेज किया है कि ये जो डेबिट है अगर कंटिन्यू इस तरह बढ़ता रहा तो भारत के लिए इसको चुकाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। यानी अभी भारत पे जो 2014 में जो कर्जा था पचास लाख डॉलर का था, अब जो बढ़ के ये 205 लाख डॉलर हो गया है। और इसका किसी को ये नहीं पता कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस कर्जा को कहाँ लगाया है। और ये अगर रिपोर्ट्स की माने तो इसमें 46 परसेंट जो कर्जा है वो सेंटर के पास है और 24.4 परसेंट के आसपास का जो कर्जा है वो स्टेट के पास है, जो ट्वेंटी फोर्टी फोर लाख के अराउंड होता है, यानी 24.4 परसेंट स्टेट के पास और एक सौ इकसठ लाख करोड़ रुपए ये सेंटर के पास कर्ज है, जो IMF ने कंसर्न रेज करके एक कंसर्न रेज किया है कि ये आगे डेबिट जो है फ्यूचर में बढ़ेगा। सो, ये अगर हम कंपेयर करें कांग्रेस लेड गवर्नमेंट को 2014 से लेके अब तक 2014 में ये 50 लाख थाउजेंड के आसपास में था और ये भी फोर फोल्ड बढ़ गया, यानी 205 लाख डॉलर। इसका एक रीज़न ये भी हो सकता है कि उस टाइम जो डॉलर जो था उसकी वैल्यू कम हुआ करती थी, यानी 60 का राउंड हुआ करती थी, और आज ये डॉलर जो है तिरासी के पार पहुंचा पड़ा है। तो ये एक इसका एक रीज़न हो सकता है। बाकी एक सवाल ये भी है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इतने सारे जो पैसे हैं वो कहाँ पे स्पेंड किए हैं और आखिर इतने कर्जे की ज़रूरत इंडिया को क्यों पड़ी है।